चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। आज का टॉपिक है Komagata Maru and Shore committee. Okay, Komagata Maru ये क्या था? एक शिप था, जापानी शिप। ओके, अच्छा चलिए देखते हैं ये क्यों न्यूज़ में था उस टाइम, ये क्या इशू था, ठीक है। On May twenty third nineteen fourteen Komagata Maru, a Japanese steamer carrying 376 passengers from Hong Kong, arrived in Vancouver, Canada. Okay, यानी ट्वेंटी थर्ड मई 1914 को <clears throat> kamagata maru नामक एक जापानी जहाज हांगकांग से 376 यात्रियों को लेकर हांगकांग से कनाडा के वैंकूवर पहुंचा। Okay, it was denied docking by the Canadian authority. Canadian authority ने उसको वहाँ उतारने से मना कर दिया, यानी इस बंदरगाह, इसे बंदरगाह में प्रवेश की अनुमति नहीं दी कनाडाई अधिकारियों ने। ओके, ठीक है। अच्छा ये क्या इशू था? अच्छा क्यों नहीं दी इसको अनुमति वहाँ उतारने की? क्योंकि उन्हें सूत्रों से पता चला कि इसमें क्रांतिकारी हैं। ओके, जो कनाडा में रहकर अंग्रेजों के विरुद्ध क्रांतिकारी गतिविधियां करेंगे, <clears throat> अतः उन्होंने उसे वापस भेज दिया, यानी अंदर आने की अनुमति नहीं दी। ठीक है, यात्रियों के अधिकारों की रक्षा हेतु, यही जो पैसेंजर्स थे ना, इनके अधिकारों की रक्षा हेतु एक कमेटी बनी, उसका नाम था Shore committee. Okay, to fight for the rights of the passengers a shore committee was set up. इन्हीं पैसेंजर्स के अधिकारों की रक्षा हेतु जो शिप पे खड़े हुए थे, आई मीन शिप पे थे, उन्हीं के लिए एक कमेटी बनाई गई, Shore committee. ओके, अच्छा फिर क्या था, ये एक kamagata maru जहाज दो महीने तक बंदरगाह पर ही खड़ा रहा, उसको अंदर जाने की अनुमति नहीं मिली, फिर वहाँ से उसको वापस भेज दिया, यानी दो महीने बाद। ठीक है, फिर ये जहाज कलकत्ता पहुंचा सितंबर 1914 में। अंग्रेजों को पता चला कि इसमें राजनीतिक आंदोलनकारी हैं। कहाँ से पता चला? सूत्रों से। ओके, तो अंग्रेजों ने उन्हें पकड़ने के लिए अंग्रेज जहाज पर पहुंचे, अंग्रेजों ने अपने सैनिक भेजे उस, उसे पकड़ने के लिए। यात्रियों ने अपोज किया तो अंग्रेजों ने गोलियां चलाई। हम्म, वैसे इसमें क्रांतिकारी थे भी, बाबा गुरदत्त सिंह थे, जो अपने साथियों के साथ वहाँ से भाग निकले, और जो गोलियां चली ना उसमें कुछ लोग मारे गए और उनकी मृत्यु हो गई, और बचे हुए लोगों को वापस पंजाब भेज दिया। ओके, ये था सारा इशू।
चलिए देखते हैं question. Okay, in the context of the modern history of India, Bharat के आधुनिक इतिहास के संदर्भ में the Shore committee was related to, Shore committee किससे रिलेटेड थी? किससे थी? A Champaran movement, Champaran movement से, B Kheda Satyagraha, C coordinate and armed invasion on British India, British Bharat पर सशस्त्र आक्रमण का समन्वय करने से, या फिर D fight for rights of passengers of the Komagata Maru ship. बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? अब तो शायद इसको आसानी से आप ऑप्ट कर पाएंगे। इसका राइट आंसर होगा डी। ओके।